Hi everyone, this is Pawan Sharma. कुछ टाइम से हम लेवल्स को ज़्यादा फोकस कर रहे थे। 19850 के ऊपर जाएगा तो 20,000 हो जाएगा और 600 के नीचे 19300 रहेगा, 400 का क्लोजिंग नीचे हो गया तो रेड जोन में आ जाएगा। तो फाइनली आज Nifty ने 19400 के नीचे क्लोज किया है। अब क्या होता है थोड़ा समझिएगा, मार्केट कहां से गिरा था? मार्केट गिरा है 19750 के अराउंड से और नीचे कहां तक गया है? नीचे गया है 19300 तक। यहां पर हमारे पास में मैक्सिमम सपोर्ट अवेलेबल था। हमने एक दो दिन बात भी कर रहे थे कि अब जो नया पुट राइटिंग हुआ है वो 19300 पे हुआ है, तो उसके बाद में एक छोटा सा, वैसे भी आजकल क्या है, 100 पॉइंट का bounce back after a fall एक फैशन बन गया है, तो वापस से 100 पॉइंट का हमें राइज देखने को मिला। अब पहली बात, ये क्लोजिंग जिसका हम वेट कर रहे थे, तो point number one. Second point number two की हमारे पास में 19300 का सपोर्ट है, हालांकि अब कम हो गया है, 19,000 पे शिफ्ट हो गया, बट अभी भी इस बाउंस बैक के बाद में थोड़ा सपोर्ट अभी अवेलेबल है। अब थर्ड पॉइंट क्या है? थर्ड पॉइंट है यहां से शॉर्ट कवरिंग आएगा, थोड़ा सा थोड़ा सा शॉर्ट कवरिंग बनता है। अब ये शॉर्ट कवरिंग कहां तक जा सकता है समझिएगा। अब 19500 के ऊपर इस लेवल पे हमारे पास में रेसिस्टेंस अवेलेबल है, which means अब हमारे पास थोड़ा सा स्कोप बाकी है 19500 को टच करने का। अब आप कहेंगे अभी तो आप बात कर रहे थे कि ये रेड जोन में आ जाएगा और रेड जोन के बाद में सेलिंग शुरू हो जाएगी। देखिए हर बार एक ही बात आती है, मार्केट भाई ऐसे नहीं गिरता, मार्केट पहले गिरेगा फिर एक बाउंस बैक लेगा जो हम अभी बात कर रहे हैं इस लेवल का, और फिर गिरता है। तो अगर आप ये समझ लेते हैं कि मार्केट मूव कैसे करती है तो आपको समझना और आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा, समझने भी आसान रहेगा। तो अब थोड़ा सा हम ये मान के चलेंगे कि ये जो लेवल है हमारे पास आज का, ये बाउंस बैक के लिए रेडी है। बाउंस बैक का मतलब बाइंग नहीं, बाउंस बैक का मतलब शॉर्ट कवरिंग। मैंने कुछ जैसे ऊपर गया था तो हमने पुट बाई किया था, पुट बाई के बाद में थोड़ा सा मैंने आज टारगेट 19400 तक आते आते थोड़ा सा अपना स्क्वायर ऑफ किया है। अब वापस से जितना भी मार्केट राइज करेगा मैं हर बार वहां पर एक टैग करता रहूंगा, थोड़ा थोड़ा ऐड करता रहूंगा। यूएस की मार्केट की रेटिंग डाउन करी है, चाइना की मार्केट रेटिंग डाउन करी है, इंडिया की मार्केट रेटिंग अप करी है। लेकिन जब ग्लोबल मार्केट, वो भी मेजर इकोनॉमीज अगर फॉल करेंगी तो फिर हमारा मार्केट कितने दिन स्टैंड कर पाएगा। बहुत बार ट्राई किया है पर सस्टेन कर नहीं पाता, इस बात का आप भी ध्यान रखिएगा। और अब जो आउटलुक रहेगा वो यही लेवल के बेस पे रहेगा कि एक बाउंस बैक, ऊपर का टारगेट, ये हमारा रेड जोन बन चुका है, इसके नीचे सीधा 19,000 का लेवल आपको देखने को मिलेगा। चाहे तो अब आप जो है जैसे जैसे मार्केट राइज करेगी तो हर राइज पे ऑफकोर्स नेकेड पुट नहीं, प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ में आप अपना पुट बाय करना शुरू कर दीजिए या फिर कॉल सेल करना शुरू कर दें, आपको ज़्यादा प्रॉफिट होगा। हालांकि मैं भी थोड़ा सपोर्ट करूंगा आपको, अभी मार्केट को एनालाइज करेंगे वीकली और उसको मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा या कम्युनिटी टैब के ऊपर। कम्युनिटी आपका जो हमारा यूट्यूब का कम्युनिटी है उसको फोकस कीजिएगा, और टेलीग्राम अगर ज्वाइन करते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इसी वीडियो के नीचे। वहाँ पर आपको और भी लिंक्स मिलेंगे, आ, कुछ डीमेट अकाउंट्स के लिंक, हमारे ऐप कोर्सेज के लिंक, आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। थोड़े चेंजेस हो रहे हैं तो उसके लिए ध्यान रखिएगा, मैं जल्दी ही आपको अपडेट करने वाला हूँ। कुछ टाइम से जो भी हम लिंक शेयर कर रहे थे उसमें थोड़ा बहुत डिस्प्यूट आ रहा था, तो हमने वेंडर चेंज किया है। So soon you will get update about a new app also, new technology के साथ में। और अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं हैदराबाद के लिए तो उसका जो प्रोग्राम रहेगा, जो वर्कशॉप रहेगा 26 और 27 अगस्त को रहेगा। उसके लिए आप जो ऊपर नंबर है आपके सामने, वहाँ पर आप व्हाट्सएप करके हमारी टीम से इंक्वायरी कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो यार पहले तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा। लाइक्स कम होते जा रहे हैं, अगर वीडियो का कंटेंट पसंद आता है तो लाइक किए बिना आगे मत बढ़िएगा। चलिए अब सोच समझते हैं कि हमारे लिए क्या-क्या पॉसिबिलिटी हैं फॉर टुमारो। अब यहाँ पर देखिएगा, जैसे हमने यहाँ बात किया था, ये कुछ ऐसे बनेगा। ये 30 मिनट का टाइम फ्रेम लिया मैंने फिर से, ये ऐसे गिरा, फिर ऐसे आया और यहाँ पर आया। अब अगर ये बाउंस करता है, so this is coming around 19,420 के आसपास आ रहा है ये लेवल, तो हम इस लेवल के ऊपर बाय कर सकते हैं। मतलब ये लेवल अगर ब्रेक कर देता है और इसके ऊपर हमारे पास में आके होल्ड करना शुरू करता है Nifty, तो हमारे लिए बढ़िया बाय बनेगा। नीचे की तरफ मुझे लगता है थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा। वेट क्यों करना पड़ेगा? पॉसिबिलिटी कई बार क्या होती है, जैसे शॉर्ट कवरिंग आती है, कल थोड़ा सा और शॉर्ट बने, फोमो होता है ना, अरे मैं रह गया, तो अब कुछ लोग जो रह गए हैं अब वो एंटर करना शुरू करेंगे। और बहुत सारे ट्रेडर, हम तो प्रॉफिट बुक करेंगे ही नहीं, हमारा तो अभी बहुत बड़ा टारगेट है, वो सोच के, जैसे मैं बहुत लंबे टाइम से कह रहा था कि प्रॉफिट बुक करना शुरू कर दें, मार्केट पीक पे है। बहुत सारे trader, not just new trader, पुराने ट्रेडर्स भी कह रहे हैं कि हम प्रॉफिट बुक नहीं कर रहे थे, अब वो हड़बड़ाहट में प्रॉफिट बुक करेंगे, उसकी वजह से मार्केट थोड़ा सा नीचे आ सकता है। लेकिन शॉर्ट कवरिंग की वजह से वापस इंडेक्स की बात हो रही है, एक जंप ले सकता है। और जैसे मैं चेक कर रहा था स्टॉक सिलेक्शन टाइम पे, मैक्सिमम स्टॉक ने थोड़ा जंप लिया है, जो शॉर्ट कवरिंग है ना उसकी वजह से, तो ये पॉसिबल है। फिर भी 19,350 का अगर लेवल ब्रेक करता है तो यहां पर आपके लिए सेल बनेगा इन Nifty. तो या और दूसरी बात, हो सकता है कल का दिन थोड़ा सा लेजी रहे, तो वैसे भी 9:40 से पहले ट्रेड मत लीजिएगा, आपको ज़्यादा प्रॉफिट रहेगा। और कोई भी अपडेट रहेगी तो I will be available. I don't have much work tomorrow, आज का काम कर लिया है मैंने, तो I will be there in market. तो जो भी अपडेट आएगी I will update you through my Telegram. बात करते हैं Banknifty के बारे में। कल हमने Banknifty का टारगेट रखा था कि Banknifty आराम से फोर्टी फोर सिक्स हंड्रेड के आसपास उसके पास में जो पीछे हमारे पास वो है हडल, उसके बाद तो सीधा नीचे गिरेगा। तो ये क्या हुआ, उसी के आसपास आके उसने क्लोजिंग दिखाया है। ऑफ कोर्स जब कोई चीज गिराई जाती है तो कभी-कभी नीचे भी चली जाती है। जो फोकस किया जाता है वो क्लोजिंग पे किया जाता है। पुरानी कहावत है, immature open the market, mature traders closes the market. तो जब क्लोज हुआ है उसके बेसिस पे हमें अगला आउटलुक देखेंगे। अब यहां भी ऑलमोस्ट सेम कॉन्सेप्ट बन रहा है। अगर हम इसको वन डे पे देखो, I think five one four, five forty six का हमारे पास में टारगेट नजर आ रहा है और क्लोजिंग नजर आ रहा है। तो पहली बात तो हम कल वाला लेवल देखेंगे फोर्टी फोर सिक्स हंड्रेड का, ये हमारे लिए पहले भी रेसिस्टेंस था। तो ये लेवल अगर ब्रेक करता है तो यहां से बाय इनिशिएट होगा। और अब सपोर्ट कहां पर आ रहा है वो ध्यान दीजिएगा, फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड पे सपोर्ट है। तो I would say forty four four eighty के आसपास आपको सेल मिलेगा। इसमें दो फायदे हैं, पहली बात तो साइकोलॉजिकल और डेटा सपोर्ट क्लोज हो जाएगा, दूसरा जो हमारे पास में ये जो पुराना रेसिस्टेंस है वो भी थोड़ा वीक हो जाएगा। तो जैसे ही नीचे गिरेगा आप यहाँ पर अकॉर्डिंगली सेल कर सकते हैं। तो इसके नीचे आपका सेल बनेगा और यहाँ पर आपका बाय बनेगा। ये रहेगा हमारा Banknifty के लिए। बात करते हैं स्टॉक सिलेक्शन के बारे में। पहला पिक मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं अंबुजा सीमेंट को। अंबुजा सीमेंट ने आज ठीक ठाक परफॉर्म किया है और उसके साथ साथ में आप चाहें तो लुपिन को या और फार्मा को भी रिपीट कर सकते हैं। अब ये क्या हुआ है, पहले कल ब्रेकआउट था, अब ये ब्रेकआउट आपका ऐसे कुछ ऐसे बन रहा है। ये जो लेवल है, ये वाला जो लेवल है, ये आ रहा है 470 का। अब आप समझ गए होंगे दैट जब कोई हमारा राउंडिंग बॉटम बनता है और उसका नेक बनता है तो ये उसका सपोर्ट होता है। सपोर्ट अगर ब्रेक करता है तो ये कुछ ऐसे गिरेगा और वापस से भागता है तो four I think four seventy seven, seventy six के ऊपर चला जाता है, तो यहां पर बाय बनेगा। पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि 470 के आसपास आकर फिर से बाउंस करे, तो अगर कुछ ऐसा होता है तो 470, 72 तक भी आप बाय कर पाएंगे अंबुजा सीमेंट के अंदर। उसके बाद में हमारे पास में अगला ट्रेड रहेगा that will be Balrampur Chini. Balrampur Chini में पहले इधर फोकस करें, फिर इस तरफ, फिर इस लेवल को ऐसे देखें, फिर यहां देखें और फिर यहां देखें। अब आप समझ गए होंगे ये रेसिस्टेंस बना लिया है इस जोन ने। अब आप यहां से लेकर एक लाइन ऐसे ड्रॉ करेंगे and this became your trade. अब आप इस ट्रेड को आराम से समझ सकें, इसके ऊपर जाता है तो बाय इनिशिएट होगा, और नीचे आता है तो 405 के नीचे आपका सेल बनना शुरू हो जाएगा और हाई जो है 411 का है, तो आप 412 के ऊपर जाने के बाद में बाय भी बना सकते हैं। ये एक ब्रेकआउट पैटर्न है, ब्रेकआउट आया तो बढ़िया मूवमेंट आएगी, कुछ नहीं तो देखेंगे यहां तक कहां तक गया, 430 तक गया है, तो आराम से आपके लिए 20 पॉइंट का रन मिलेगा बलरामपुर चीनी में, और फेल होता है तो यहीं पे होगा। और ध्यान रखिएगा फेस्टिवल सीजन शुरू होने वाला है, चीनी की डिमांड लगातार बढ़ती जाएगी। उसके बाद हमारे पास उज्जीवन लगातार भागे जा रहा है स्टॉक, रुकने का नाम नहीं ले रहा है। आज भी उसने काफ़ी अच्छी मूवमेंट शो करी है और इसी के बेसिस पे अगर हम देखेंगे थोड़ा सा वॉल्यूम डिप करता हुआ नजर आया है, तो हो सकता है शॉर्ट कवरिंग का पार्ट हो, बट ठीक है हमारे लिए हम क्या करेंगे, 495 के ऊपर आप बाय कर सकते हैं, 94 भी कर लीजिएगा, हार्डली मेक्स अ डिफरेंस, 4 कर लेते हैं 494। इसके बाद में आराम से 500 का टारगेट रखेंगे। नीचे गिरता है तो 487 को ब्रेक करने के बाद में प्रॉफिट बुकिंग आ जाएगी। और अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई है, ये ट्रेंड लाइन आप क्या करेंगे, वन डे टाइम फ्रेम पे एक ट्रेंड लाइन प्लॉट करेंगे, उसके बाद में पहले तो वन डे पे करेंगे, उसके बाद में 30 मिनट टाइम फ्रेम यूज करेंगे। जिस दिन ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करे आप यहां पर पुट बाय करेंगे, बहुत बढ़िया। जैसे हमने केनरा बैंक अभी देखा था, इसी तरह से उज्जीवन के अंदर आपको बढ़िया वाला प्रॉफिट मिलेगा। फिर हमारे पास है एलम्बिक। अब यहां देखिएगा, ये है एक काइंड ऑफ फ्लैग पैटर्न, इतना बड़ा मूव और इसके बाद में एक जूम करके फ्लैग पैटर्न बनाया है। अब ये यहां से भागेगा, ये क्या है हमारे पास 785, तो 785 का हमारे पास छोटा सा हर्डल है, इसके बाद तो सीधा 800 का टारगेट रहेगा। नीचे गिरता है तो 775 को ब्रेक करेगा तो 750 का टारगेट रहेगा। वैसे भी फार्मा सेक्टर आजकल सेकंड डिफेंसिव सेक्टर बन गया है। प्राइमरी कौन सा है, एफएमसीजी। तो अब बीमार तो और कोई पड़ते हैं तो उसकी डिमांड बढ़ती रहेगी। और गाइज जाने से पहले मैं लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, until then take care guys, have a nice day, bye bye.